Hello students, welcome back to my channel. आज हम डिस्कस करेंगे दिसंबर 2019 के CSIR NET Life Sciences के कुछ क्वेश्चंस को। So let's start. सबसे पहले एक क्वेश्चन है ये। इस क्वेश्चन में क्या लिखा है, in what respect does the genome of slow acting retroviruses differ from those of transducing viruses. अब सबसे पहले क्वेश्चन में आपको क्या बोला है कि स्लो, स्लो एक्टिंग रेट्रोवायरसेस जो होते हैं उनके डीएनए में ऐसी क्या चीज़ होती है जिसकी वजह से वो ट्रांसड्यूसिंग वायरसेस से डिफर करते हैं। तो आपको सबसे पहले पता होना चाहिए कि, अ, जो भी वायरसेस होते हैं, रेट्रोवायरसेस होते हैं, आरएनए वायरसेस मतलब, वो दो टाइप के होते हैं, एक स्लो एक्टिंग होते हैं और एक होते हैं ट्रांसड्यूसिंग। नाम से क्या पता चल रहा है कि स्लो एक्टिंग वाले जो होते हैं वो बहुत स्लो काम करते हैं और कैंसर बहुत टाइम बाद कॉज करते हैं, मतलब कुछ महीने लग जाएंगे, कुछ ईयर्स लग जाएंगे तभी वो कैंसर कॉज कर पाएंगे। लेकिन ट्रांसड्यूसिंग वायरसेस जो होते हैं वो उनके ऑपोजिट होते हैं, मतलब वो कुछ ही दिनों में कैंसर कॉज करना शुरू कर देते हैं। अब क्या होता है, कैंसर कॉज करने के लिए नॉर्मली, अ, कोई भी अगर नॉर्मल सेल होगा तो उसके अंदर कुछ जीन्स होती हैं, जिन जीन्स को बोलते हैं प्रोटो ऑन्कोजीन्स, जैसे यहाँ भी लिखा हुआ है। तो प्रोटो ऑन्कोजीन्स का मतलब क्या होता है, वो नॉर्मल सेलुलर जीन्स होती हैं जो नॉर्मली सेल की ग्रोथ डेवलपमेंट में, अ, रेगुलेशन में हेल्प करती हैं। बट उनके अंदर जब म्यूटेशन हो जाती है तो उनसे बन जाती हैं ऑन्कोजीन्स। ठीक है, ऑन्कोजीन्स होती हैं कैंसर कॉजिंग जीन्स, मतलब जब भी प्रोटो ऑन्कोजीन्स ऑन्कोजीन्स में कन्वर्ट हो गई तो कैंसर होगा। अब ये जो म्यूटेशन होता है, ये म्यूटेशन पॉइंट म्यूटेशन भी हो सकता है, यानी सिंगल न्यूक्लियोटाइड में चेंज, या फिर लोकलाइज्ड रीडुप्लीकेशन भी हो सकते हैं, कोई पर्टिकुलर रीजन फिर से डुप्लीकेट होके प्रेजेंट है मल्टीपल कॉपीज में, या फिर ट्रांसलोकेशन हो सकता है, यानी वो ट्रांसलोकेट हो गया, अपनी लोकेशन उसने चेंज कर दी है उस पर्टिकुलर जीन ने, पर्टिकुलर डीएनए सीक्वेंस ने। तो अगर हम बात करें स्लो एक्टिंग रेट्रोवायरसेस की, तो इनमें क्या चीज़ नहीं होती जिसकी वजह से ये स्लो एक्ट करते हैं, तो इनके अंदर ऑन्कोजीन्स नहीं होती। नॉर्मली क्या होता है, अभी बताया मैंने आपको कि प्रोटो ऑन्कोजीन्स हमारे सेल्स में प्रेजेंट होती हैं, बट कुछ वायरसेस क्या करते हैं, अपने अंदर पहले से एक टाइप की ऑन्कोजीन कैरी करते हैं। उसको कैरी करने का क्या फ़ायदा होता है कि वो जब भी इन्फेक्ट करेंगे किसी भी, अ, सेल को, तो एकदम से उनकी ऑन्कोजीन जो है, जो उनके अंदर प्रेजेंट है, वो उस सेल के अंदर जाएगी और कैंसर कॉज कर देगी, तो उसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता। इसीलिए ट्रांसड्यूसिंग वायरसेस में खुद की ऑन्कोजीन होने की वजह से इनके अंदर ट्यूमर कॉज करने की पावर बहुत फास्ट होती है, ठीक है, क्योंकि इनके अंदर ऑन्कोजीन एसोसिएटेड है।
बट स्लो एक्टिंग रेट्रोवायरसेस जो होते हैं उनके अंदर ऑन्कोजीन नहीं होती, वो लैक करते हैं ऑन्कोजीन्स को, जिसकी वजह से वो लॉन्ग लेटेंसी पीरियड शो करते हैं, मतलब लेटेंट रहते हैं, काफ़ी टाइम तक वो एक्टिव नहीं होते, काफ़ी टाइम तक कैंसर कॉज नहीं करते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा दे लैक एन ऑन्कोजीन। ठीक है, ऑन्कोजीन लैक करते हैं इसीलिए वो ट्रांसड्यूसिंग वायरसेस से अलग हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है sodium independent iodide chloride transporter, इसका नाम किस नाम से इसे जाना जाता है? तो यहाँ चार ऑप्शंस आपको दिए हुए हैं, इनमें से अगर हम बात करें फर्स्ट ऑप्शन की जो है मैगेलिन। मैगेलिन क्या होता है? मैगेलिन एक टाइप का ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन है। ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन मतलब ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन को क्रॉस करता है, तो काफ़ी ज़्यादा इसमें हेलिसेस प्रेजेंट हैं जो ट्रांसमा मेम्ब्रेन, जो भी मेम्ब्रेन है उस मेम्ब्रेन के बीच में प्रेजेंट होते हैं। तो ट्रांस मेम्ब्रेन ये प्रोटीन है, एलडीएल रिसेप्टर फैमिली में आता है, ठीक है, लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन की फैमिली में आता है। तो इसका काम क्या होता है? इसका काम होता है कुछ लाइगेंड्स की एंडोसाइटोसिस करना। एंडोसाइटोसिस मतलब सेल के अंदर कुछ चीज़ों को भेजना। अब वो कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं? मोस्ट कॉमन है रेटिनॉल। रेटिनॉल जो रेटिनोइक एसिड बनाता है, रेटिना के लिए ज़रूरी होता है, तो उसके लिए ये हेल्प करता है। तो यहाँ कहीं हमने पढ़ा कि एक sodium independent iodide chloride transporter की तरह काम कर रहा है, नहीं ना, तो ये इसका आंसर नहीं हो सकता। नेक्स्ट आता है पेंड्रिन। पेंड्रिन जो है इसे एनायन ट्रांसपोर्टर की तरह जाना जाता है, ठीक है। एनायन का मतलब क्या है? नेगेटिवली चार्ज्ड सब्सटेंसेस होंगे। अब क्या है कि यहाँ आप देखोगे आयोडाइड क्लोराइड दे रखा है, आयोडीन के ऊपर भी, आयोडाइड के ऊपर भी माइनस का चार्ज होता है और क्लोराइड के ऊपर भी माइनस का चार्ज होता है, मतलब ये भी एनायन ट्रांसपोर्टर ही है, ठीक है। और किसके इंडिपेंडेंट है? सोडियम के, क्योंकि सोडियम पॉजिटिवली चार्ज्ड एटम है, तो आप क्या बोलोगे, कैटायन के इंडिपेंडेंट ये भी नहीं होता, सॉरी कैटायन के डिपेंडेंट ये भी नहीं होता, यानी पेंड्रिन जो है वो सबसे एक्यूरेट माना जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर जो लग रहा है। उससे पहले कुछ और भी हम ऑप्शंस डिस्कस कर लेते हैं, जैसे है ट्रांसथायरेटिन। ट्रांसथायरेटिन जो होता है ये भी एक ट्रांसपोर्ट प्रोटीन होता है, बट ये किस लिए ज़रूरी होता है? थायरेटिन से आप समझ सकते हो, थायरॉक्सिन हार्मोन जो थायराइड ग्लैंड का हार्मोन होता है उसको ट्रांसपोर्ट करने में ये हेल्प करता है। नेक्स्ट है प्रेस्टिन। प्रेस्टिन जो होता है वोल्टेज सेंसिटिव प्रोटीन है, वोल्टेज पे डिपेंड करेगा। कहाँ प्रेजेंट होता है? इनर ईयर पे प्रेजेंट होता है, इनर ईयर पे प्रेजेंट होता है, तो इसका काम होता है हियरिंग में। तो यहाँ आंसर क्या आया? आंसर आया पेंड्रिन। पेंड्रिन से रिलेटेड एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगी, पेंड्रिन जो होता है ये कहाँ कहाँ एक्सप्रेस करता है हमारी बॉडी में, तो इसकी एक्सप्रेशन जो है वो मेनली होती है इनर ईयर में, थायराइड ग्लैंड में और किडनी में। इसे कोड करने वाली जो जीन होती है उस जीन का नाम होता है S L C twenty six A. ये सब चीज़ें जो भी पॉइंट्स बता रही हूँ इन्हें लिखते रहा करो ताकि आपको आगे कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। ये किस लिए इम्पोर्टेंट है, हम क्वेश्चन पेपर क्यों डिस्कस करते हैं, उसका एक रीज़न होता है। जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं वो कभी ना कभी रिपीट ज़रूर होते हैं, ठीक है। तो इसीलिए इन सब चीज़ों को लिख लिया करो ध्यान से, ताकि आपको कम से कम ऑप्शंस भी याद रखें रहें, ये भी चीज़ याद रहे कि ये ये चीज़ें जो हमने पढ़ी थी क्या काम करती हैं। तो पेंड्रिन को कोड करने वाली जीन का नाम है S L C twenty six A. अब ये जो जीन होती है अगर इसके अंदर म्यूटेशन हो जाती, क्योंकि इसका भी काम हियरिंग में है, तो जब भी इसमें म्यूटेशन हो जाती है तो इससे जो सिंड्रोम होता है उस सिंड्रोम को जाना जाता है Pendred syndrome, P E N D R E D, Pendred, इसी से नाम आया है। तो पेंड्रेड सिंड्रोम होता है जो कि एक ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर है, ठीक है, रिसेसिव डिसऑर्डर है वो एक। और क्या कॉज करेगा, क्योंकि ये जी ये मेम्ब्रेन प्रोटीन जो है ट्रांस ट्रांसपोर्टर जो है वो हियरिंग में हेल्प करता है, तो इसमें म्यूटेशन होने से डेफनेस होती है, ठीक है। तो इसको कोड करने वाली जीन में म्यूटेशन से डेफनेस होगी, और क्योंकि ये थायराइड वाले ग्लैंड के पास भी प्रेजेंट है तो इसकी वजह से गोइटर भी हो सकता है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है केल्विन साइकिल के बारे में। अब केल्विन और बेंसन इस नाम से जाना जाता है केल्विन बेंसन साइकिल को। अब इसमें बोला है, सबसे इजी क्वेश्चन है ये। इसमें क्या बोला है, अभी जो भी हम क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं वो सेक्शन बी के हैं, ठीक है। लाइफ साइंसेज के सेक्शन बी के तीन सेक्शंस होते हैं ए बी सी, जिसमें से बी के हम डिस्कस कर रहे हैं क्वेश्चंस। एक चीज हमने फर्स्ट उसमें पढ़ी थी जब हमने एग्जाम पैटर्न डिस्कस किया था कि सेक्शन बी के जो क्वेश्चन होते हैं वो डायरेक्ट होते हैं, उनमें इजीली आपको आंसर पता चल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ इस क्वेश्चन में बोला है केल्विन साइकिल के बारे में। केल्विन साइकिल का कौन से फेज की बात कर रहे हैं, रिडक्शन फेज की। हमें पता है केल्विन साइकिल में तीन फेजेस होते हैं। एक होता है कार्बोक्सिलेशन, जिसे हम कार्बन फिक्सेशन वाला फेज भी बोल सकते हैं। एक होता है रिडक्शन सेकेंड स्टेप, और तीसरा होता है रीजनरेशन। सिर्फ तीन स्टेप्स होते हैं। आपको बोला है which one of the following reactions takes place during the reduction phase of Calvin cycle. अब रिडक्शन फेज में क्या होता था, तो रिडक्शन फेज में वन थ्री बिस फॉस्फोग्लिसरिक एसिड, जिसे थ्री बी पी जी ए बोला जाता है, वो कन्वर्ट होता है ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट में, जी थ्री पी में। इसीलिए और कुछ आपको देखने की ज़रूरत ही नहीं है, इसका आंसर होगा सेकंड ऑप्शन।
ठीक है, तो ये डायरेक्ट है, आपको डायरेक्टली याद होगा या नहीं होगा, दो ही केसेस होंगे। ठीक है, तो आपको साइकिल्स जितनी भी हैं उन्हें ढंग से याद करना है, जिससे आपको ये चीज़ पता चले कि किस स्टेप में कौन सी चीज़ किस में कन्वर्ट हो रही है। इंपॉर्टेंट है ये साइकिल्स काफ़ी ज़्यादा, इन्हें हम डिटेल में डिस्कस करेंगे आगे आने वाली वीडियोस में। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, इस नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला हुआ है which one of the following show complete metamorphosis. कौन से जो है कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस शो करते हैं इन थ्री ऑर्डर्स में से। अब तीन तीन ऑर्डर आपको हर किसी में दे रखे हैं। ये इंसेक्ट्स के ऑर्डर्स हैं जिनमें डिफरेंट इंसेक्ट्स बिलोंग करते हैं। अब कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस, मेटामॉर्फोसिस का मतलब क्या होता है? ये एक टाइप की मेटामॉर्फोसिस है जिसके अंदर इंसेक्ट्स, ठीक है, इंसेक्ट्स में होती है ये, इंसेक्ट्स जो है वो कंप्लीट फिजिकल चेंज शो करते हैं। उनकी फिजिक जो है वो बिल्कुल चेंज हो जाती है, फिजिकल स्ट्रक्चर चेंज हो जाता है। क्या क्या स्टेजेस आती हैं मेटामॉर्फोसिस के दौरान? एग बनता है, एग से लार्वा बनता है, लार्वा से प्यूपा बनता है और फिर इमेगो बनता है। तो ये सब कुछ स्टेजेस हैं जो मेटामॉर्फोसिस में आती हैं। अब अगर हम मेटामॉर्फोसिस की बात करें तो किस में ये स्टेजेस बनती हैं? हर इंसेक्ट में तो बनती नहीं है। किस में बनती हैं? बीटल्स में बनती हैं। बीटल्स किससे बिलोंग करते हैं? कोलियोप्टेरा। कोलियोप्टेरा कहाँ कहाँ है? इन दो ऑप्शंस में है। ठीक है, और किसी में है ही नहीं। और अभी हमें पता है कि मेटामॉर्फोसिस बीटल्स में होती ही है, तो यानी ये दो ऑप्शंस आंसर हो ही नहीं सकते। इसे बोलते हैं एलिमिनेशन मेथड। ऐसे आप इजीली क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, तो कोलियोप्टेरा में होती है। इसके अलावा किस में होती है? इसके अलावा होती है बीज में, एंट्स में, इनके अंदर भी मेटामॉर्फोसिस होती है। और वो किससे बिलोंग करते हैं? हाइमनोप्टेरा। अब हाइमनोप्टेरा दोनों में है। ठीक है, तो इन दोनों ही ऑप्शन में से कोई आंसर होगा। इसके अलावा होती है फ्लाइज में। फ्लाइज क्या है? फ्लाइज आती हैं डायप्टेरा में। अब डायप्टेरा तो इन दोनों ऑप्शंस में दे ही नहीं रखा है। ठीक है, तो अब हम और एग्जाम्पल्स के बारे में सोचेंगे। और एग्जाम्पल में क्या आता है? मॉथ्स आते हैं, बटरफ्लाइज आती हैं। मॉथ्स और बटरफ्लाई किससे बिलोंग करती हैं? लेपिडोप्टेरा से। अब लेपिडोप्टेरा भी इन दोनों ऑप्शंस में नहीं है, तो और एग्जाम्पल्स सोचोगे। ठीक है, अब हमने अभी एक चीज नोट करी हो आपने, तो अभी हमने डायप्टेरा की बात करी थी, डायप्टेरा यहाँ है। ठीक है, कोलियोप्टेरा जिसमें बीटल्स आते हैं, डायप्टेरा जिसमें फ्लाइज आती हैं, और हेमनोप्टेरा जिनके अंदर आती हैं बीज और एंट्स। तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट है? ये वाला। लेकिन इन इसके अलावा मैं और ऑर्डर्स के बारे में भी आपको बता रही हूँ। तो ऑर्थोप्टेरा क्या होता है? ऑर्थोप्टेरा होते हैं जिसमें ग्रास हॉपर्स आते हैं। ठीक है, ग्रास हॉपर्स मेटामॉर्फोसिस शो नहीं करते हैं, तो ये नहीं हो सकता, ये वाला भी नहीं हो सकता क्योंकि इसमें भी ऑर्थोप्टेरा दे रखा है। ठीक है, नेक्स्ट एक हेमिप्टेरा भी अलग ऑर्डर है। हेमिप्टेरा में आते हैं बग्स, ट्रू बग्स नाम से जाना जाता है, वो आते हैं, तो वो भी मेटामॉर्फोसिस शो नहीं करते हैं। तो इन दो, इन तीनों में से कोई भी आंसर करेक्ट नहीं है, आंसर होगा फर्स्ट वाला। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको बोला है बैक्टीरिया की ग्रोथ के लिए क्या होता है, सिंगल सेल इलोंगेट करता है साइज में डिवाइड करने से पहले। सिंगल सेल, सिंगल सेल जो होगा इलोंगेट करेगा साइज में, किस प्रोसेस से फिर डिवाइड करता है, तो किस प्रोसेस से उसमें ग्रोथ होती है, तो सेल ग्रोथ के टाइम पे उसके अंदर क्या-क्या चीज़ें हो रही हैं। तो जब बैक्टीरिया, बैक्टीरिया नॉर्मली डिवाइड करते हैं बाइनरी फिजन से, ठीक है, वो दे रखा है हमें क्वेश्चन में, तो उसकी नॉलेज आपके काम नहीं आएगी अभी। अभी क्या बोला है, सेल ग्रोथ के टाइम में उसमें ऐसी क्या चीज़ होती है जिसकी वजह से वो डिवाइड कर पाते हैं। तो सबसे पहली चीज़, जब सेल डिवाइड करता है दो में, तो क्या होता है, उसके अराउंड सेल वॉल बनती है। आप देखोगे चारों ऑप्शन में पेप्टाइडोग्लाइकिन का दे रखा है, हमें पता है बैक्टीरिया की सेल वॉल पेप्टाइडोग्लाइकिन से बनी होती है। और जब सेल डिवाइड करता है दो सेल्स में, तो न्यू पेप्टाइडोग्लाइकिन की लेयर बनती है। ठीक है, अब न्यू पेप्टाइडोग्लाइकिन की लेयर जो बनती है, उससे, उसके बनने से क्या होगा कि जो न्यू डॉटर सेल्स होंगे उनके अराउंड सेल वॉल आ गई, बट जो पेरेंट सेल था उसके अराउंड जो भी सेल वॉल थी, यानी ओल्ड पेप्टाइडोग्लाइकिन जो थी, उसका टूटना ज़रूरी है। ठीक है, उसका टूटना ज़रूरी है ताकि दो डॉटर सेल्स बन सकें। तो क्या होगा, इस टूटने के लिए, यानी सेपरेशन, जो सेल डॉटर सेल्स की सेपरेशन है उसको अलाउ करने के लिए क्या होता है, जो ओल्ड पेप्टाइडोग्लाइकिन की लेयर है उसके जो भी बॉन्ड्स हैं उन, उस, उन सारी पेप्टाइडोग्लाइकिन के मॉलिक्यूल्स को जो बाउंड करे हुए हैं, आपस में जोड़े हुए हैं, उन बॉन्ड्स का हाइड्रोलिसिस होता है। हाइड्रोलिसिस से क्या होगा, बॉन्ड्स ब्रेक हो जाएँगे, बॉन्ड्स ब्रेक होंगे तभी दो सेल्स सेपरेट होंगे। अब ऐसी चीज कहाँ लिखी है, इसमें लिखा हुआ है न्यू पेप्टाइडोग्लाइकिन सिंथेसिस होती है, ठीक है, वो पता है हमें। हाइड्रोलिसिस भी होती है बॉन्ड्स की, किसके बॉन्ड्स की, ओल्ड पेप्टाइडोग्लाइकिन की चेन के। तो इसलिए आंसर यहाँ क्या होना चाहिए, फर्स्ट होना चाहिए। बाकी ऑप्शंस आप पढ़ो ना पढ़ो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, बट मैं सजेस्ट करूँगी कि पढ़ लो। जैसे सेकंड आपको बोला है पेप्टाइडोग्लाइकिन की सिंथेसिस तो होती है बट हाइड्रोलिसिस नहीं होती, गलत। थर्ड क्या बोला हुआ है, ओल्ड पेप्टाइडोग्लाइकिन कंप्लीटली डिग्रेड हो जाती है, तो कंप्लीटली तो वो डिग्रेड होती नहीं है, वो सिर्फ एक स्मॉल सेक्शन से उसमें हाइड्रोलिसिस होती है ताकि सिर्फ दो डॉटर सेल सेपरेट हो सके, बाकी सारी जगह से पेप्टाइडोग्लाइकिन वैसी ही रहेगी।
ठीक है, तो थर्ड भी गलत हो गया। फोर्थ में आपको क्या बोला है, न्यूली सिंथेसाइज्ड पेप्टाइडोग्लाइकिन जो है वो यूटिलाइज होगी to deposit a new layer of peptidoglycan in the cell wall. अब न्यू बन ही रही है तो और न्यू क्यों बनेगी, तो फोर्थ भी गलत हो गया। तो यहाँ आंसर क्या आएगा, फर्स्ट। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में बोला है बायस्पोरिक एम्ब्रियो सैक के बारे में। तो आप सबसे पहले तो बाकी चीजें पढ़ोगे ही नहीं, पहले क्या डिस्कस करोगे, यही चीज सोचोगे कि बायस्पोरिक किस किस में होती है। एग्जाम्पल ही दे रखे हैं यहाँ आपको, तो आपको एग्जाम्पल पता होना चाहिए। तो बायस्पोरिक क्या होता है, एम्ब्रियो सैक की फॉर्मेशन तीन टाइप की होती है, एक होती है बायस्पोरिक, मोनोस्पोरिक और टेट्रास्पोरिक। अब तीनों में क्या डिफरेंस होता है, मोनोस्पोरिक जो नॉर्मल हम पॉलीगोनम में देखते हैं, ठीक है, पॉलीगोनम और इनोथेरा ये दो हैं जिनके अंदर मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट होती है, यानी मेगास्पोर मदर सेल जो होता है वो डिवाइड करता है मियोसिस से और चार मेगास्पोर्स बनाता है, जिनमें से एक ही मेगास्पोर फंक्शनल होता है जिसमें एक न्यूक्लियाई होता है। तो मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट होती है पॉलीगोनम और इनोथेरा में। अब इनोथेरा तो कैंसिल हो गया इसी से ही, ठीक है। अब नेक्स्ट है बाइस्पोरिक। मोनोस्पोरिक हमने पढ़ लिया, बाइस्पोरिक में क्या होता है, बाइस्पोरिक जो एम्ब्रियो सैक की डेवलपमेंट होती है उसमें मेगास्पोर मदर सेल मियोसिस से डिवाइड करता है, ठीक है। मियोसिस उसके अंदर हुई, उसके अंदर मियोसिस का एंड प्रोडक्ट क्या होता है, चार सेल्स होते हैं। बट क्या हो रहा है, बाइस्पोरिक डेवलपमेंट के दौरान चार सेल्स नहीं बनते, सिर्फ दो सेल्स बनते हैं, दो मेगास्पोर्स बनेंगे, दोनों के अंदर दो दो न्यूक्लियाई होंगे, ठीक है। यहाँ क्या हो रहा है कि कैरियोकाइनेसिस तो हो रही है, न्यूक्लियर डिवीजन तो हो रही है, चार न्यूक्लियाई तो बन रहे हैं, बट सेल डिवीजन नहीं हो रही, ठीक है, साइटोकाइनेसिस नहीं हो रही है। साइटोकाइनेसिस सिर्फ एक बार हो रही है, इसीलिए दो ही मेगास्पोर बने, दोनों में दो दो न्यूक्लियाई हैं, इसे बोलते हैं बाइस्पोरिक डेवलपमेंट। अब बाइस्पोरिक के एग्जाम्पल क्या होते हैं, बाइस्पोरिक का एग्जाम्पल होता है एलियम और एंडीमियन। एंडीमियन यहाँ दे नहीं रखा, एलियम हो गया आंसर, तो आंसर आपको डायरेक्टली पता चल गया। हम टेट्रास्पोरिक भी एक बार डिस्कस कर लेते हैं। तो टेट्रास्पोरिक में क्या होता है, megaspore mother cell meiosis undergo करता है, but there is no cytokinesis. एक सिंगल सेल में चार न्यूक्लियाई प्रेजेंट होते हैं, टेट्रास्पोरिक, ठीक है। इसके एग्जाम्पल पीपी वाले नाम वाले आते हैं, जैसे पेनिया, प्लम्बैगो, तो ये दोनों हैं टेट्रास्पोरिक के एग्जाम्पल। इनोथेरा था मोनोस्पोरिक का एग्जाम्पल, तो बचा आंसर में बाइस्पोरिक का एलियम, ठीक है। बहुत सिंपल क्वेश्चंस होते हैं सेक्शन बी में।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम डिस्कस कर रहे हैं ये, इसमें बोला है while screening an EMS mutagenized population of plant. अब ईएमएस होता क्या है, अब नाम से पता चल रहा है ईएमएस म्यूटाजेनाइज्ड, यानी म्यूटा, म्यूटेजन है ये, ठीक है। म्यूटेजन क्यों है? क्योंकि ये म्यूटेशन कॉज करता होगा, इसीलिए इसका यूज किया गया है, ठीक है। ज्यादा आपको नॉलेज इसमें ज्यादा काम नहीं आएगी, आपको खुद से पता, ये पता चल जाएगा क्वेश्चन पढ़ते ही कि ये जो है क्या किस चीज के लिए यूज होता होगा। तो ईएमएस जो है वो एक टाइप का म्यूटाजन होता है, म्यूटेशन कॉज करता है। इसकी फुल फॉर्म होती है ethyl methane sulphonate, ethyl methane sulphonate, इसीलिए इसे ईएमएस शॉर्ट में हम बोलते हैं। अब इससे म्यूटेशन कर दी प्लांट की एक पॉपुलेशन की, ठीक है। रिसर्चर को क्या पता चला कि एक म्यूटेंट जो है उसमें क्या थी, रिड्यूस्ड जिब्रेलिक एसिड सेंसिटिविटी, यानी वो जिब्रेलिन प्रोवाइड करने पे भी सेंस नहीं कर पा रहा था, ठीक है, रिडक्शन हो गई थी उसकी सेंसिटिविटी में। तो which one of the following proteins is most likely to be defective in this mutant. अब देखो, सबसे पहले आपको बोला है जिब्रेलिक एसिड की सेंसिटिविटी रिड्यूस हो गई थी, तो जिब्रेलिक एसिड के फंक्शंस आपको पता होने चाहिए, ठीक है। दूसरी चीज, आप ऑप्शंस पढ़ोगे, ठीक है, ऑप्शंस पढ़ के ही आपको काफी चीजें पता चल जाएंगी कि किस हार्मोन का कहाँ फंक्शन होता होगा। जैसे कि सबसे पहले आपकी नजर यहाँ जाएगी triple response, constitutive triple response 1। अब म्यूटेंट्स के ऐसे ही नाम होते हैं, 1 2 3 ऐसे नाम होते हैं, इन्हें शॉर्ट में ऐसे लिख देते हैं। अब ट्रिपल रिस्पॉन्स लिखा हुआ है, अब ट्रिपल रिस्पॉन्स कौन कॉज करता है, आपको डायरेक्टली पता है, इथाइलिन कॉज करता है। हम बात कर रहे हैं जिब्रेलिन की या जिब्रेलिक एसिड की, जिसे जीए बोलते हैं, तो सेकंड तो हो ही नहीं सकता, ठीक है। अब नेक्स्ट है ये sucrose non fermenting related kinase 2। अब इसका क्या काम होता है? अब इसका काम होता है, ये एक टाइप का सीरीन थ्रियोनिन प्रोटीन काइनेज है, ठीक है, यानी सीरीन और थ्रियोनिन पे फॉस्फेट ग्रुप अटैच करता है। काइनेज का काम यही होता है, फॉस्फेट ग्रुप ऐड करना। इसका काम कहाँ है? इसका काम होता है एबायोटिक स्ट्रेस में। ये जो म्यूटेंट है, इस म्यूटेंट का काम एबायोटिक स्ट्रेस में होता है। ये टॉलरेंस बढ़ाता है प्लांट की टू एबायोटिक स्ट्रेस। अब इसका यहाँ क्वेश्चन में कोई एबायोटिक स्ट्रेस पूछा है? नहीं पूछा, तो फर्स्ट भी आंसर नहीं हो सकता। तो फर्स्ट सेकंड हट गए हमारे। अब जो थर्ड और फोर्थ ऑप्शन बचे हैं उनमें से देखेंगे। यह है फाइटोक्रोम इंटरैक्टिंग फैक्टर, जिसे पीआईएफ बोलते हैं। अब इसका क्या काम होता है? तो फाइटोक्रोम इंटरैक्टिंग फैक्टर जो है वो फाइटोक्रोम के कुछ फंक्शनिंग में, ग्रोथ डेवलपमेंट में हेल्प करता है।
ठीक है, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में हेल्प करेगा, फाइटोक्रोम से रिलेटेड है, जिब्रेलिन का काम फाइटोक्रोम को कंट्रोल करना होता है, तो ये इससे लिंक हो गया। ठीक है, तो आंसर ये होना चाहिए। फोर्थ ऑप्शन भी देख लेते हैं। फोर्थ ऑप्शन है coronative insensitive one. Coronative insensitive one जो म्यूटाजन है, इसका काम होता है एक्सटर्नल पोटेशियम सप्लाई के लिए रिस्पॉन्ड करना, तो पोटेशियम से इसका याद रखना। अरेबिडोप्सिस थैलियाना में इसकी डिस्कवरी हुई थी। तो पोटेशियम सप्लाई अगर एक्सटर्नली आप करते हो तो उसके लिए रिस्पॉन्ड करता है ये। ठीक है, तो इसका काम इस क्वेश्चन से रिलेटेड नहीं है, तो यहाँ आंसर क्या होना चाहिए, थर्ड। अब नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। अब इस क्वेश्चन में क्या है, इसमें बोला है which of the following statements is true regarding amino acids. Amino acids से रिलेटेड है, बायोकेमिस्ट्री का टॉपिक है। अब इसमें आप देखोगे फर्स्ट ऑप्शन दे रखा है proline has high propensity to form alpha helix. तो फर्स्ट ऑप्शन आप इसमें एक चीज याद रखोगे, एलानिन होता है, एलानिन अमीनो एसिड होता है जिसकी हाई प्रोपेंसिटी होती है अल्फा हेलिक्स फॉर्म करने की। प्रोपेंसिटी का मतलब कि उसकी कैपेसिटी है अल्फा हेलिक्स फॉर्म करने की। तो अल्फा हेलिक्स बनाने का काम मेनली एलानिन का होता है, सबसे हाई होती है उसकी प्रोपेंसिटी। तो प्रोलीन की हाई हो ही नहीं सकती। प्रोलीन और ग्लाइसिन ऐसे दो अमीनो एसिड्स हैं जिनके अंदर प्रोपेंसिटी लो होती है अल्फा हेलिक्स बनाने की, तो ये स्टेटमेंट गलत है। ठीक है, प्रोलीन की जो प्रोपेंसिटी हाई होती है वो होती है पॉलीप्रोलीन हेलिक्स बनाने की। पॉलीप्रोलीन हेलिक्स, अल्फा हेलिक्स नहीं, पॉलीप्रोलीन हेलिक्स बनाने की, तो ये ऑप्शन गलत है। नेक्स्ट ऑप्शन है both isoleucine and threonine can exist as diastereomers. अब डायस्टीरियोमर्स क्या होते हैं? ये होते हैं ऐसे मॉलिक्यूल्स, ऐसे अमीनो एसिड्स जो मिरर इमेज फॉर्म नहीं करते हैं। अब नॉर्मली क्या होता है, अमीनो एसिड्स जो हैं वो मिरर इमेज फॉर्म करते हैं, ठीक है, स्टीरियोमर्स होते हैं, वो इमेज फॉर्म करते हैं। और कौन-कौन सी उनके मोस्टली इमेज फॉर्म करने वाली होती है, एल और डी फॉर्म्स होती हैं, लीवो रोटेटरी और डेक्स्ट्रो रोटेटरी फॉर्म्स होती हैं। ठीक है, अब यहाँ बोला ये दोनों डायस्टीरियोमर्स हैं। अब डायस्टीरियोमर्स ये हैं कैसे, ये डिफरेंट अमीनो एसिड्स हैं। यहाँ अगर बोला होता कि एल आइसोल्यूसिन और डी आइसोल्यूसिन स्टीरियोमर्स हैं तो वो करेक्ट होता। अब अगर हम डिफरेंट अमीनो एसिड्स की बात कर रहे हैं तो वो एक दूसरे पे ओवरलैप तो शो नहीं करेंगे, यानी मिरर इमेजेस तो होंगी नहीं, ना ही वो एक दूसरे को सुपर इम्पोज कर पाएँगी। तो यहाँ आंसर ये करेक्ट होना चाहिए। थर्ड भी पढ़ लेते हैं। थर्ड ऑप्शन में आपको दे रखा है साइड चेन पीकेए। सबसे पहले पीकेए होता क्या है, तो इसे बोलते हैं एसिड डिसोसिएशन कांस्टेंट।
एसिड डिसोसिएशन कांस्टेंट बोलते हैं। इसकी आपको बोला हुआ है एस्पार्टिक एसिड की साइड चेन का पीके ज्यादा होता है as compare to glutamic acid का पीके, बट ये गलत है, ये उल्टा बोला गया है। ग्लूटामिक एसिड का ज्यादा होता है, टू पॉइंट समथिंग होता है, और एस्पार्टिक एसिड का वन पॉइंट एट के अराउंड होता है। तो ग्लूटामिक एसिड का पीकेए ज्यादा है as compare to aspartic acid, तो ये गलत स्टेटमेंट है। नेक्स्ट आपको दे रखा है the psi dihedral angle of proline is more restricted than the phi dihedral angle. अब इन एंगल्स के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे आगे आने वाली वीडियोस में, बायोकेमिस्ट्री की वीडियोस में। अभी सिर्फ इतना समझ लेते हैं कि ये एंगल्स हैं क्या। तो जो साई वाला डाइहेड्रल एंगल होता है वो होता है एंगल, बॉन्ड एंगल किसका, सी अल्फा, अल्फा वाले कार्बन का, क्योंकि अमीनो एसिड्स हैं अल्फा कार्बन होगा, तो अल्फा कार्बन और दूसरे कार्बन के बीच का जो बॉन्ड एंगल है वो होता है साई डाइहेड्रल एंगल। और जो फाई वाला होता है वो होता है नाइट्रोजन और अल्फा कार्बन के बीच का। ठीक है, यहाँ ये चीज गलत बोली गई है क्योंकि फाई वाला डाइहेड्रल एंगल साई वाले से ज्यादा रिस्ट्रिक्टेड होता है प्रोलीन के केस में, तो फोर्थ स्टेटमेंट गलत है। यहाँ आंसर आएगा सेकंड स्टेटमेंट। ठीक है, अब नेक्स्ट डिस्कस कर लेते हैं। अब इस क्वेश्चन में आपको क्या बोला, ये सबसे सिंपल क्वेश्चन है अभी तक जितने भी हमने पढ़े उनमें से। इसमें आपको क्या बोला है, vascular wilts are widespread and destructive plant diseases. ठीक है, एक स्टेटमेंट बता दिया आपको कि वस्कुलर विल्ट्स नाम की डिजीज होती है, वो प्लांट्स में बहुत ज्यादा डिस्ट्रक्टिव होती है और काफी ज्यादा फैलती भी है, वाइड स्प्रेड भी है। इसके सिम्टम्स जो हैं वो किस वजह से होते हैं, they are primarily caused by the clogging of, किस चीज के क्लॉग हो जाने से ये सिम्टम आते हैं। अब सिम्टम, सबसे पहले डिजीज का नाम पढ़ो, वस्कुलर विल्ट, तो वस्कुलर टिश्यू में होगा। वस्कुलर टिश्यू क्या होते हैं, जाइलम फ्लोएम। तो यहाँ सिर्फ दो ऑप्शन है जाइलम फ्लोएम वाले, बाकी गलत हट गए यहाँ से पहले ही। नेक्स्ट विल्ट, अब ऐसे ही अगर विल्ट भी ना पढ़ो आप, ऐसे ही फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन को देखो तो भी आप देखो फ्लोएम में तो वेसल होते ही नहीं है, तो ये तो आंसर हो ही नहीं सकता। आंसर क्या होगा, फर्स्ट होगा। अगर वस्कुलर विल्ट को फिर भी आप देख लेते हो, विल्टिंग क्या होती है, विल्टिंग कब होती है, जब प्लांट में पानी की कमी होती है तब विल्टिंग होती है। तो वस्कुलर विल्ट कब होगी, जब जाइलम वेसल्स के अंदर क्लॉगिंग हो जाएगी, क्योंकि वही मेनली वाटर का ट्रांसपोर्ट करती हैं। ये वाली डिजीज एक टाइप के फंगस या बैक्टीरिया किसी से भी हो सकती है। इसमें क्या होता है, इस डिजीज के अंदर बैक्टीरिया या फंगस जो भी पैथोजन है वो जाइलम वेसल में जाके प्रोलिफरेशन शो करता है, डिवाइड करता है, मल्टीप्लाई करता है, जिससे बहुत सारे फंगल हाइफे या फिर बैक्टीरिया बन जाते हैं, जिसकी वजह से जो जाइलम वेसल्स के परफोरेशंस होती हैं वो ब्लॉक हो जाती हैं, तो वाटर जा ही नहीं पाता। ठीक है, तो यहाँ आंसर क्या होगा, जाइलम वेसल। इस टाइप के भी क्वेश्चन आते हैं, इसीलिए नेट का एग्जाम क्लियर करना बहुत इजी है। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे। इस क्वेश्चन में बोला है टी डीएनए के बारे में। अब टी डीएनए क्या होता है? टी डीएनए होता है ट्रांसफर डीएनए। किस में प्रेजेंट होता है? टीआई प्लाज्मिड में। ये सब चीजें आपको दे रखी हैं क्वेश्चन में ही, लेकिन आपको पहले से भी पता होना चाहिए। टीआई प्लाज्मिड में टी डीएनए प्रेजेंट होता है। टीआई प्लाज्मिड को हम बोलते हैं ट्यूमर इंड्यूसिंग प्लाज्मिड। ठीक है, और किसके अंदर ये प्लाज्मिड पाया जाता है? ये पाया जाता है एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस नाम के बैक्टीरिया में, जो क्या कॉज करता है? क्राउन गॉल डिजीज कॉज करता है। ये सब चीजें हमें पहले से पता थी, इस क्वेश्चन में भी हमें बता दी। फिर आपको बोला है टी डीएनए में दो जीन्स हैं। अगर आप टीआई प्लाज्मिड का स्ट्रक्चर पढ़ोगे, जो कि इंपॉर्टेंट है नेट के पॉइंट ऑफ व्यू से, मैं पढ़ाऊंगी आगे आने वाली वीडियोस में, तो आप एक चीज नोट करोगे कि टी डीएनए के अंदर दो जीन्स होती हैं। अब वो जीन्स होती क्या हैं? वो जीन्स होती हैं ऑक्सिन और साइटोकाइनिन रिलीज करने वाली, प्लांट हार्मोन्स के लिए जीन्स होती हैं। यहाँ उनका नाम नहीं दे रखा आपको, एक्स और वाई, ठीक है, वो आपकी प्रिलिमिनरी नॉलेज है, आपको पहले से पता है। ठीक है, आपको बोला है कि अगर जीन एक्स में म्यूटेशन हो जाती है, एक्स जीन में अगर म्यूटेशन हो गई तो उसकी वजह से रूटी ट्यूमर बनता है। हमें पता है टीडीएनए ट्यूमर कॉज करता है, पहले से पता है। ठीक है, अगर एक्स जीन में म्यूटेशन हो गई तो रूटी ट्यूमर बनेगा, ऐसा ट्यूमर जिसमें रूट्स ज्यादा होंगी। लेकिन अगर वाई जीन में म्यूटेशन हो गई तो शूट्स वाला ट्यूमर बनता है, उसमें शूट्स ज्यादा होती हैं, रूट बहुत कम होती हैं। इस इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग आपसे पूछा है कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। अब सबसे पहले आपको ये बता दूं, जैसे अभी मैंने आपको एक्सप्लेन किया, एक्स और वाई जीन्स जो हैं वो हार्मोन सिंथेसाइज करने वाली जीन्स होती हैं। ठीक है, ये दोनों टी डीएनए में प्रेजेंट होती हैं। कौन कौन सी ये जीन्स होती हैं? ऑक्सिन और साइटोकाइनिन की जीन्स होती हैं। ऐसे भी आपको यहाँ पता चल जाएगा, रूट्स बन रही हैं, शूट्स बन रही हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि रूट और शूट बनाने के लिए कौन से हार्मोन्स की रेशो चाहिए होती है, तो वो होते हैं ऑक्सिन और साइटोकाइनिन। ऑक्सिन साइटोकाइनिन की रेशो पे डिपेंड करता है कि ट्यूमर पे या कैलस जो भी है उसके अंदर रूट ज्यादा बनेंगी या शूट ज्यादा बनेंगी? ठीक है, तो आपको बोला है एक्स में म्यूटेशन हो जाए, एक्स में म्यूटेशन हो गई तो रूटी ट्यूमर बन रहा है। ठीक है, एक्स अगर म्यूटेटेड है तो शूट बन ही नहीं रही है, और शूट बनाने के लिए किसका काम होता है, अभी बताया साइटोकाइनिन का। तो साइटोकाइनिन में म्यूटेशन हुई है तभी शूट नहीं बन रही है और सिर्फ रूट बन रही है, तो इसीलिए एक्स क्या होना चाहिए, साइटोकाइनिन होना चाहिए। सेम चीज वाई के साथ, अगर वाई में म्यूटेशन हो रही है तो सिर्फ शूट्स बन रही हैं, रूट बन ही नहीं रही हैं। तो इसका मतलब कि वाई वाली जीन जो है वो रूट फॉर्मेशन में हेल्प करती होंगी, और वो कौन सा हार्मोन है जो रूट फॉर्मेशन में हेल्प करता है, वो है ऑक्सिन। तो एक्स हो गया साइटोकाइनिन, वाई हो गया ऑक्सिन। किस में ऐसा लिखा है, सेकंड स्टेटमेंट। ठीक है, बहुत इजी क्वेश्चन है ये। तो इससे हमें ये पता चल गया एक्स जो है वो साइटोकाइनिन कोड करती है और वाई जो है वो ऑक्सिन कोड करती है। आपको हमेशा याद रखना है, whenever auxin is high then there would be root formation, more roots would be developing in the callus. Same चीज अगर साइटोकाइनिन ज्यादा है तो शूट ज्यादा बनेंगी, रूट कम बनेंगी। ठीक है, ये लास्ट क्वेश्चन था जो आज हमने इस क्वेश्चंस uh, वाली सीरीज में हमने डिस्कस किया। इससे आगे हम और टॉपिक्स पढ़ेंगे, कौन-कौन से टॉपिक्स हैं। अभी तक मैंने सिर्फ डीएनए रेप्लिकेशन आपको करवाया, जीन क्लोनिंग का थोड़ा सा पार्ट बताया, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स क्या होते हैं ये सब बताया है। इससे आगे हम बायोकेमिस्ट्री की वीडियोस वगैरह भी अपलोड करेंगे, तो जुड़े रहिएगा। Okay, good bye.